गुप्ता बीजेपी के सीनियर नेता हैं, पूर्व में उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। कविंद्र गुप्ता जी, News18 पर मैं स्वागत करना चाहती हूं, लेकिन मौका ऐसा नहीं है कि मैं आपका स्वागत करूं। जिस तरह से ये आतंकी घटना यहां पर हुई है, सबसे पहले आप इसको लेकर क्या कहेंगे सर?
देखिए, बड़ी दुखद घटना है जिस प्रकार से बाहर के दो युवकों को, अमृतपाल सिंह और रोहित को एक निशाना बनाया गया और उनकी आज एक की कल मृत्यु हो गई थी, एक की आज मृत्यु हुई।
जी। हम्म।
टारगेट किलिंग का दौर अभी बीच-बीच में हो जाता है। हालांकि हमारे सुरक्षा बल चप्पे-चप्पे पर तैनात रहते हैं और काफी जो घटनाएं पहले होती थी उस पर चेक भी लगा है, लेकिन इस प्रकार की घटना होने से स्वाभाविक बात है कि एक चिंता का वातावरण बनता है।
हम्म।
तो एक तो उनके परिवार के प्रति मैं संवेदना व्यक्त करता हूं, बाहर से आकर के वहां पर काम कर रहे थे, तो और ये भी उम्मीद है कि हमारे सुरक्षा बल जल्दी उन लोगों को मौत के घाट उतार देंगे।
हम्म।
जो मिलिटेंट्स ने अपना एक नया तरीका बदला है टारगेट किलिंग का, वो कौन से लोग कहाँ पर खड़े होंगे, किस प्रकार से छोटा हथियार लेकर के इन्होंने जो नया तरीका बनाया है, तो प्रशासन की तरफ से बड़ा काम किया गया है, सुरक्षा बलों की तरफ से बहुत काम किया गया है।
हम्म हम्म।
कुछ लोग जो इनके सपोर्टर्स रहते थे, डिपार्टमेंट्स में भी बैठे होते थे, प्रशासन में बैठ करके काफी को अ, सरकार ने निकाला है, लेकिन अभी भी कुछ जो घटनाएं इस प्रकार की होती हैं तो स्वाभाविक बात है चिंता होनी, लेकिन फिर से Kashmir में एक अच्छा वातावरण बने उसके लिए पूरे प्रयास सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से और हमारे सुरक्षा वालों की तरफ से किए जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। कविंद्र गुप्ता जी, आ, मेरा सवाल एक ये है कि जब भी हम इस तरह की घटनाओं का जिक्र करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि 2019 के बाद से Jammu Kashmir के हालातों में बदलाव हुआ है, वो दिख भी रहा है, धरातल पर भी दिख रहा है। लेकिन जब हम इस तरह की घटनाओं का जिक्र करते हैं कि टारगेट किलिंग हो रही है, लोगों को वहां पर निशाना बनाया जा रहा है, लोगों की जिंदगियां वहां पर मुश्किल करने की कोशिशें की जा रही हैं, तो इसका मतलब हम हम इस सवाल के साथ हमेशा ये क्यों कहते हैं कि सेना मुस्तैद है, सेना अपना काम कर रही है, सेना अपना काम कर रही है। जब हम ये सवाल करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम अपरोक्ष रूप से सेना पर सवाल उठा रहे हैं। हम सवाल उन आतंकवादियों पर उठा रहे हैं, सवाल हम पाकिस्तान पर उठा रहे हैं, सवाल हम उन नापाक टेरर आउटफिट्स पर उठा रहे हैं जो घाटी में आतंकवाद फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हमेशा जब भी मैं अपने गेस्ट से बात करती हूँ, जब भी मैं अपने रिपोर्टर्स से बात करती हूँ, हमेशा ये चीज सामने आती है कि सेना अपना काम कर रही है, सेना पर सवाल नहीं है, सेना ने इतना अच्छा काम किया है, शायद यही कारण है कि Jammu Kashmir में आज हालात एकदम सामान्य हैं, जैसे बाकी पूरे देश की खबरें चलती हैं वैसे Jammu Kashmir की चलती हैं। ये ये एक चीज मैं समझना चाहूंगी।
देखिए, मैं ये कहना।